आए दिन ऐसी बहुत सी खबरें सुनने को मिलती हैं जिसमें कई लोग मानसिक तनाव के चलते या फिर गृह क्लेश की वजह से अपनी जीवन लीला समाप्त कर लेते हैं। इनमें ज़्यादातर लोग ऐसे होते हैं जो आत्महत्या करने के लिए रेलवे ट्रैक का सहारा लेते हैं। इसी विषय पर ईटीवी भारत की टीम ने अंबाला के रेलवे स्टेशन का रुख किया और रेलवे अधिकारियों से जानने की कोशिश की कि अंबाला समेत समूचे हरियाणा में ऐसे कितने मामले सामने आते हैं। इस दौरान जो तथ्य सामने आए वो हैरान कर देने वाले थे। आप खुद सुनिए जीआरपी अधिकारी ने क्या आंकड़े बताए।
बीते वर्ष जीआरपी को जो नोट हुए हैं वो सुसाइड केस 345 है और रेलवे एक्सीडेंट 619 है, जबकि इस वर्ष 2021 में 31 मार्च तक 78 सुसाइड केस है और एक सौ उनासी रेलवे एक्सीडेंट है।
सबसे चौंकाने वाली बात तो ये है कि जो आंकड़े रेलवे पुलिस द्वारा हमारे सामने रखे गए हैं वो लॉकडाउन के समय के हैं, यानी तब जब पूरे देश में बस कुछ ही ट्रेनें ट्रैक पर दौड़ रही थीं। वहीं हमारी जांच पड़ताल में हादसों के कारणों के बारे में सवाल जवाब करते हुए किसी भी अधिकारी ने ज्यादा कुछ नहीं बताया, लेकिन कैमरे के पीछे बोलते हुए उन्होंने बताया कि आत्महत्या के मामले हम उसे कहते हैं जिसमें हमें मृतक के पास से कोई सुसाइड लेटर मिला हो या फिर कोई चश्मदीद गवाह हो, अन्यथा बाकियों को हम रेल हादसे में ही गिनते हैं। ऐसे पाँच प्रतिशत लोग ही होते हैं जो सच में रेल हादसों के शिकार होते हैं, वरना बाकी सब आत्महत्या के ही मामले होते हैं। बेशक इस बात में कोई दो राय नहीं कि जब तक मानसिक तनाव और पारिवारिक कलह से ग्रस्त लोग मनोचिकित्सकों की मदद लेकर तनाव मुक्त नहीं होंगे, तब तक आत्महत्या के मामले सामने आते रहेंगे। यदि हरियाणा सरकार अन्य राज्यों जैसे पंजाब की तरह टोल फ्री काउंसलिंग जैसी सुविधा उपलब्ध करवाए तो ऐसे मामलों में कुछ कमी लाई जा सकती है। ETV Bharat के लिए अंबाला से रवि चंदेल की रिपोर्ट।